जय हिंद साथियों, मैं आप सभी का आपके अपने परिवार जीएस फोकस फैमिली में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh current affair series के आठवें पार्ट के ऊपर, ठीक है। इसके पहले हमने सात पार्ट डिस्कस कर लिया है, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप उन्हें भी इंजॉय कीजिएगा। तो दोस्तों आज का सेशन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले हम Uttar Pradesh current affair को वन लीनियर देखेंगे, ठीक है, और उसके बाद इसको हम क्वेश्चन के फॉर्म में देखेंगे। इससे क्या होगा दोस्तों, आपके दिमाग में सारे प्रश्न फिट हो जाएंगे, ठीक है। और इसी प्रकार से आज के इस सेशन में लगभग हम कम से कम साठ सत्तर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और आपके दिमाग में सारे प्रश्न मैं बिठा दूंगा। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं अपने पेज को। यहाँ पे देखिए क्या है, हाल ही में निम्न में से किस प्रदेश में स्वतंत्रता सेनानी राजा राव की प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो दोस्तों राइट आंसर है Uttar Pradesh में। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा वन टांगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र किस शहर में स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों गोंडा में, आप याद रखेंगे। Uttar Pradesh के किस विश्वविद्यालय में रूसी विश्वविद्यालय के केंद्रों को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप इसको नोट डाउन कीजिएगा। हाल ही में भारत ड्रोन शक्ति 2023 का उद्घाटन निम्न में से किस राज्य में किया गया? तो दोस्तों Uttar Pradesh में, यह भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारत की पहली लंबी दूरी की रिवॉल्वर को लॉन्च किया गया है, इसका नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है प्रबल। किताब fire on the Ganges life among the dead in Banaras, इसके लेखक कौन है दोस्तों? तो राधिका अयंगर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप याद रखेंगे। निम्न में से कौन सा राज्य एक दिन में सर्वाधिक नल कनेक्शन देने वाला देश का पहला राज्य है? तो दोस्तों Uttar Pradesh है। Uttar Pradesh सरकार द्वारा मेगा वृक्षारोपण अभियान के तहत एक दिन में कितने पौधे लगाए गए? तो दोस्तों 30 करोड़ पौधे लगाए गए हैं। ये डाटा आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए, ठीक है। Uttar Pradesh के किस जिले में देश का पहला कैनाइन सेंटर स्थापित किया जा रहा है? तो दोस्तों बरेली में। हाल ही में Uttar Pradesh के किस शहर में भारत की पहली रीजनल रैपिड ट्रांजिट प्रणाली शुरू की गई है? तो दोस्तों गाजियाबाद में, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में संपन्न हुए एक निकाय में चुनाव में अंजना गुप्ता सर्वाधिक मत प्रतिशत पाने वाली पहली महिला बनी है, तो कहाँ पे? बनारस में, ये भी याद रखेंगे। चलिए अब सुमुहूर्त है अपने प्रश्नों को देखने का। अब देखेंगे कितना ध्यान से आपने इस पेज को पढ़ा है, ठीक है। तो पहला प्रश्न आपके सामने, इसको ध्यान से देखिए और राइट आंसर comment सेक्शन में देते रहिएगा। हाल ही में इनमें से किस प्रदेश में स्वतंत्रता सेनानी राजा राव की प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो दोस्तों इसमें जो राइट आंसर है वो कौन सा प्रदेश है? ऑप्शन नंबर बी Uttar Pradesh में, ठीक है। उम्मीद है कि आप जवाब जरूर देंगे comment सेक्शन में, क्योंकि आपने ध्यान से पढ़ा है। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा वन टांगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र किस शहर में स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी गोंडा में, ठीक है, जो आपने देख लिया है वन लीनियर में। Uttar Pradesh के किस विश्वविद्यालय में रूसी विश्वविद्यालय के केंद्रों को स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों हमने बात किया था कि चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय में किया जाएगा। चलिए अन्य प्रश्न को देखिए। हाल ही में जारी लघु सिंचाई योजनाओं पर छठी जनगणना रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक लघु सिंचाई योजनाएं किस राज्य सरकार द्वारा जारी की गई हैं? तो दोस्तों ये थोड़ा सा डिफरेंट प्रश्न मिला आपको, इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी Uttar Pradesh. चलिए बात करते हैं।
हाल ही में भारत ड्रोन शक्ति 2023 का उद्घाटन निम्न में से किस राज्य में किया गया? तो दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी Uttar Pradesh में। ठीक है, ये तो आप देख ही चुके हैं सारे प्रश्न। उसके बाद बात करते हैं, हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा देश का सबसे बड़ा आईटी हब स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है। हब निम्न में से कहाँ पे स्थापित किया जा रहा है? तो दोस्तों राइट आंसर है इसमें ऑप्शन नंबर सी लखनऊ में। उसके बाद हाल ही में भारत की पहली लंबी दूरी की रिवॉल्वर जिसका मतलब इस मतलब बनाया गया है भारत में, तो उसका नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है प्रबल। ठीक है, चलिए बात करते हैं, हाल ही में Uttar Pradesh के किस शहर में युवा ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया? तो दोस्तों वाराणसी में। ऑप्शन नंबर सी इसमें राइट होगा। किताब fire on the Ganges life among the dead in Banaras के लेखक कौन है? तो दोस्तों राधिका अयंगर जी। मैंने कहा था ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। निम्न में से कौन सा राज्य एक दिन में सर्वाधिक नल कनेक्शन देने वाला देश का पहला राज्य बना है? तो दोस्तों अपना Uttar Pradesh. उसके बाद ई ऑफिस प्रणाली शुरू करने वाला Uttar Pradesh का पहला जिला कौन है? तो दोस्तों कन्नौज है। कन्नौज को इत्र नगरी के नाम से भी जानते हैं, आपको पता होना चाहिए। Uttar Pradesh सरकार द्वारा मेगा वृक्षारोपण अभियान के तहत एक दिन में कितने पौधे लगाए गए? ठीक है, तो मैंने बताया था कि 30 करोड़ का आप आंकड़ा याद रखेंगे। हाल ही में घोषित Uttar Pradesh का कौन सा हवाई अड्डा सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला पहला हवाई अड्डा 2024 के अंत तक बन जाएगा? तो दोस्तों right answer option number A Prayagraj हवाई अड्डा। ठीक है, पर्यटन मंत्रालय ने स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के अंतर्गत हाल ही में Uttar Pradesh के कितने स्थलों को चयनित किया है? तो दोस्तों इसमें अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, दो। ठीक है, पहला स्थान है प्रयागराज और दूसरा है नैमिषारण्य। हाल ही में Uttar Pradesh के किस जिले में नवनिर्मित राष्ट्रीय शहीद स्मारक का अनावरण किया गया? तो दोस्तों right answer option number A Lucknow. चलिए बात करते हैं, हाल ही में Uttar Pradesh के किस जिले में नवनिर्मित, ये हमने प्रश्न देख लिया, इसमें right answer option number A Lucknow. ठीक है, Uttar Pradesh के किस जिले में देश का पहला कैनाइन सेंटर स्थापित किया जा रहा है? तो दोस्तों right answer option number B Bareilly में। हाल ही में निम्न में से किस राज्य द्वारा दुनिया के सबसे तेज मोटर बाइक रेसोमोट जीपी 2023 की मेजबानी की गई? तो दोस्तों right answer option number C Uttar Pradesh के द्वारा। हाल ही में भारतीय भाषा उत्सव कार्यक्रम निम्न में से किस शहर में आयोजित किया गया? तो दोस्तों भारतीय भाषा उत्सव कार्यक्रम लखनऊ में आयोजित किया गया। ऑप्शन नंबर डी इसमें करेक्ट होगा। हाल ही में Uttar Pradesh के किस शहर में भारत की पहली रीजनल रैपिड ट्रांजिट प्रणाली शुरू की गई है? तो दोस्तों गाजियाबाद में। याद रखेंगे आप, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। हाल ही में संपन्न हुए निकाय निकाय चुनाव में अजंता जो अंजना गुप्ता हैं वो सर्वाधिक मत प्रतिशत पाने वाली पार्षद बनी हैं, ये किस जिले से संबंधित हैं? तो दोस्तों राइट आंसर है इसमें ऑप्शन नंबर बी बनारस से।
अब देखिए यहाँ पे वही सिलसिला हम ऑल डिस्कस करेंगे, आफ्टर दैट हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। हाल ही में अखिल अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 का आयोजन निम्न में से कहाँ किया गया? तो दोस्तों राइट आंसर है नई दिल्ली में। कौन सा आयोजन है? तो ये है अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023। हाल ही में केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा किसे Indian of the year award 2023 से प्रदान किया गया है? तो दोस्तों इसरो को। अक्टूबर 2023 में हिंद महासागर में रिम एसोसिएशन की मंत्री परिषद की तेईसवीं बैठक का भारत प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों भारत में डॉक्टर एस जयशंकर के द्वारा, ठीक है। तो देखिए आपके लिए 2023 के भी कुछ इंपॉर्टेंट topics इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि 2023 के भी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। क्योंकि अभी आपने एमटीएस का एग्जाम दिया होगा तो उसमें देखा होगा सबसे अधिक क्वेश्चन 2023 से ही पूछे गए थे। हाल ही में रबी फसल के उपजों के न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की गई है। वर्ष 2024 से 25 के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना निर्धारित किया गया है? तो दोस्तों 2275। किसके लिए? रबी फसलों के उपज के लिए, ठीक है, जैसे गेहूं वगैरह आता है ना रबी में। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक किस संस्थान के द्वारा जारी किया गया है? तो दोस्तों नीति आयोग, और नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। हाल ही में एशियाई एथलीट चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों बैंकॉक में। हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा खुला व्यापार मेला जिसका नाम है बाली यात्रा कहाँ पर आयोजित किया गया? तो दोस्तों उड़ीसा में, याद रखेंगे। हाल ही में आयोजित बयालीसवें एशियन शिखर सम्मेलन में किस देश के सैद्धांतिक रूप से स्वीकार किया गया? तो दोस्तों इसमें किस देश को स्वीकार किया गया है? तो उसका नाम है तिमोर लेस्ते, ठीक है। हाल ही में यूनेस्को द्वारा दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डे के रूप में किसे शामिल किया गया है? तो दोस्तों उसका नाम है कैंपेगौड़ा हवाई अड्डा कर्नाटक, ठीक है, कैंपेगौड़ा हवाई अड्डा कर्नाटक। अब हम देखेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब आपके सामने प्रश्नों का सिलसिला स्टार्ट हुआ है, जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में जवाब देते रहिए। हाल ही में अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों right answer option number D, New Delhi में, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, केंद्रीय बजट 2023-24 में घोषित सात प्राथमिकताओं में से कौन नहीं रखा गया? तो दोस्तों इसमें बेरोजगारी उन्मूलन को नहीं रखा गया, ठीक है, याद रखेंगे आप। उसके बाद देखिए क्या है, हाल ही में केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा निम्न में से किसे India of the year award 2023 प्रदान किया गया है? तो दोस्तों इसरो को, ठीक है। चलिए बात करते हैं, अक्टूबर 2023 में हिंद महासागर रिम एसोसिएशन की मंत्रिपरिषद की तेईसवीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है option number D, doctor S Jaishankar के द्वारा। चलिए बात करते हैं, हाल ही में रबी फसल के उपजों की न्यूनतम सफलता न्यूनतम समर्थन मूल्य, जिसको एमएसपी के नाम से भी जानते हैं, की घोषणा की गई है। वर्ष 2024-25 के लिए गेहूं का जो एमएसपी है वो कितना निर्धारित किया गया है गेहूं के लिए? तो दोस्तों राइट आंसर इसमें ऑप्शन नंबर बी बाईस सौ पचहत्तर रुपये है, ठीक है। चलिए बात करें, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक किस संस्थान के द्वारा जारी किया गया है? तो दोस्तों इसमें right answer option number B, NITI Aayog के द्वारा, ठीक है।
हाल ही में एशियाई एथलीट चैंपियन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों बैंकॉक में, अभी हमने डिस्कस किया था इसको। हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा खुला व्यापार मेला बाली यात्रा कहाँ आयोजित किया गया? तो दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उड़ीसा में। हाल ही में आयोजित बयालीसवें एशियान शिखर सम्मेलन, ठीक है, में किस देश को सैद्धांतिक रूप से स्वीकार किया गया है? तो दोस्तों तिमोर लेस्ते को, option number D is the right answer. हाल ही में यूनेस्को द्वारा दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डे के रूप में किसे नामित किया गया है? तो दोस्तों हमने बात किया था इसके ऊपर, केम्पेगौड़ा हवाई अड्डा कर्नाटक। चलिए बात करेंगे अब हमारे वन लीनियर इंपॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर। अब देखिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा रुकने की आवश्यकता है, इसको ध्यान से पढ़ने की आवश्यकता है, तभी आप कमेंट सेक्शन में जल्दी जल्दी जवाब दे पाएंगे, ठीक है। तो आप अगर वीडियो देखते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना जवाब जरूर दिया कीजिए। इससे क्या होता है ना कि अगर एक बार आप रिप्लाई कर देते हैं तो वो पॉइंट आपके दिमाग में हमेशा के लिए बैठ जाता है, ठीक है। तो उसमें आपका ज़्यादा प्रॉफिट है, आप ये ज़रूर किया करें, ठीक है। अब चलिए वन लीनियर देखते हैं। हाल ही में ऑपरेशन स्टॉर्म मेकर्स 2 आयोजित किया गया है, तो दोस्तों किसके द्वारा? इंटरपोल के द्वारा, ठीक है। भारत के पहले हाइड्रोजन से जुड़े उद्योग की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो दोस्तों जमशेदपुर में, ठीक है, हाइड्रोजन से जुड़े उद्योग की स्थापना, ठीक है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 1.25 लाख से अधिक पीएम समृद्धि केंद्रों को राष्ट्र को समर्पित किया है? तो दोस्तों राजस्थान में। दिसंबर 2023 को पेटा इंडिया ने किस वर्ष 2023 के लिए person of the year award के लिए नामित किया है? तो दोस्तों दिया मिर्जा को। हाल ही में मुख्य सचिव का तीसरा राष्ट्रीय सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया है? तो दोस्तों नई दिल्ली में, याद रखेंगे। Uttar Pradesh का पहला उन्नत बाल चिकित्सा केंद्र की स्थापना किस शहर में की जा रही है? तो दोस्तों लखनऊ में। हाल ही में निम्न में से किसके द्वारा राज्य, किस राज्य द्वारा हॉट कुक्ड फूड योजना प्रारंभ की गई है? ठीक है, तो वो है Uttar Pradesh. Hot cooked food योजना कहाँ बताइए? Uttar Pradesh में। चलिए अब प्रश्नों को देखिए जल्दी जल्दी और सभी प्रश्नों को अटेंड कीजिए और जवाब देते रहिए। हाल ही में ऑपरेशन स्टॉर्म्स मेकर 2 आयोजित किया गया है, कहाँ पे? तो दोस्तों किसके द्वारा है? तो इंटरपोल के द्वारा। इंटरपोल की स्थापना दोस्तों कब हुई थी? 1923 में, ठीक है, याद रखेंगे आप कब हुई थी? 1923 में, ठीक है। अगर बात करें इसका मुख्यालय तो लियोन फ्रांस में है। भारत में पहले हाइड्रोजन से जुड़ी औद्योगिक की स्थापना कहाँ पे की जाएगी? उद्योगों की स्थापना तो जमशेदपुर में, हमने बात किया था हाइड्रोजन से जुड़े उद्योग। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 1.25 लाख से अधिक पीएम समृद्धि केंद्रों को राष्ट्र को समर्पित किया है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, राजस्थान में।
दिसंबर 2023 को पेटा इंडिया ने किस वर्ष 2023 के लिए पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड मतलब नामित किया है, किनको दिया है? तो दोस्तों दिया मिर्जा को, याद रखेंगे। पेटा का फुल फॉर्म अगर एग्जाम में पूछा जाए तो people for the ethical treatment of animals, ठीक है, people for the ethical treatment of animals, ठीक है। चलिए बात करते हैं, हाल ही में मुख्य सचिवों का तीसरा राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो दोस्तों राइट आंसर है नई दिल्ली में, हमने बात किया था। उसके बाद देखिए ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। अब देखिए चलिए आगे बात करते हैं। हम्म, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में Uttar Pradesh 22 राज्यों को पीछे छोड़ दिया है, ठीक है। अब प्रत्यक्ष विदेश, विदेशी निवेश की सूची में Uttar Pradesh का कौन सा, मतलब कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है 11वां, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपके एग्जाम में देखने को ये मिलेगा। Uttar Pradesh का पहला उन्नत बाल चिकित्सा केंद्र की स्थापना किस शहर में की जा रही है? तो दोस्तों लखनऊ में, ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। ये बात करते हैं अपने अगले प्रश्न पे। हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दोस्तों इसमें right answer option number A Varanasi Uttar Pradesh. कौन सा केंद्र है दोस्तों, इसका नाम क्या है? स्वर्वेद महामंदिर, ठीक है। चलिए बात करते हैं, हाल ही में निम्न में से किस राज्य द्वारा हॉट कुक्ड फूड योजना प्रारंभ की गई है? तो हमने बात किया था दोस्तों ऑप्शन नंबर डी Uttar Pradesh के द्वारा। अब यहाँ पे हम देखेंगे वही अपना सिलसिला वन लीनियर, आफ्टर दैट हम देखेंगे एमसीक्यू, ठीक है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में हलाला सर्टिफिकेशन को मतलब खाद्यों के लिए मतलब मना कर दिया है, रोक लगा दिया है? तो दोस्तों मध्य प्रदेश, अब Uttar Pradesh भी इस पर रोक लगा चुका है। अगर आपसे प्रश्न बने तो आप याद रखेंगे। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा अ, किया गया सेफ सिटी प्रोजेक्ट किससे संबंधित है? तो दोस्तों महिलाओं की सुरक्षा से। निम्न में से कौन सा राज्य जल जीवन मिशन के तहत जल कनेक्शन देने में के मामले में शीर्ष स्थान पर रहा? तो दोस्तों Uttar Pradesh. हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा कृषक उपहार योजना के अंतर्गत किसानों को ट्रैक्टर उपहार में प्रदान किए गए हैं? तो Uttar Pradesh सरकार द्वारा। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा कितने जिलों में साइबर थाने स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों सत्तावन जिलों में, ठीक है। हाल ही में Uttar Pradesh में किस स्थान पर दक्षिण पश्चिम एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन किया गया है? तो दोस्तों अमेठी में। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा किस स्थान पर हर घर सोलर अभियान का अगर बात करें तो शुरुआत किया गया है? तो दोस्तों कहाँ पे किया गया है? तो आप इसका जवाब देंगे कमेंट सेक्शन में। इसका इसमें अगर राइट आंसर की बात करें लखनऊ और वाराणसी में, ठीक है। निम्न में से कौन सा जिला Uttar Pradesh को पूर्ण रूप से स्मार्ट क्लासेज, अ, मतलब देने वाला बन रहा है, ठीक है। तो Uttar Pradesh का वो कौन सा जिला है दोस्तों? तो उसका नाम आप बताएंगे, उसका नाम है बरेली, ठीक है।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में हलाला सर्टिफिकेशन वाले खाद्य पदार्थों पर रोक लगा दी है? तो दोस्तों राइट आंसर है option number C Madhya Pradesh. Uttar Pradesh में भी ये बैन हो चुका है। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा शुरू किया गया सेफ सिटी प्रोजेक्ट किससे संबंधित है? तो दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी महिलाओं की सुरक्षा से। ठीक है, आपको पता ही है। निम्न में से कौन सा राज्य जल जीवन मिशन के तहत जल कनेक्शन देने के मामले में शीर्ष स्थान पर है? तो दोस्तों Uttar Pradesh. हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा कृषक उपहार योजना के अंतर्गत किसानों को ट्रैक्टर में उपहार में प्रदान किया गया है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, Uttar Pradesh सरकार द्वारा। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा कितने जिलों में साइबर थाने स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों option number B is the right answer, 57 में। निम्न में से किस राज्य सरकार द्वारा गायों की गणना कराए जाने या जियो टैगिंग कराए जाने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, Uttar Pradesh. ठीक है, चलिए बात करते हैं। हाल ही में जारी रेस्पिरेटर लिविंग साइंस की रिपोर्ट के अनुसार देश के 10 सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में Uttar Pradesh का कौन सा मतलब शहर शामिल है? तो दोस्तों इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नोएडा, मेरठ, गाजियाबाद तीनों के तीनों सम्मिलित हैं। ठीक है, रिपोर्ट किसकी है बताइए? रेस्पिरेटर लिविंग साइंसेस की रिपोर्ट के अनुसार। भारत में प्रदूषित राज्यों की सूची में अगर बात करें तो प्रथम स्थान पर नई दिल्ली है, दिल्ली है और दूसरे पे पटना है। ठीक है, हाल ही में Uttar Pradesh में किस स्थान पर दक्षिण पश्चिमी एशिया के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन किया गया है? तो दोस्तों अमेठी में हमने इसके ऊपर बात किया था। हाल ही में Uttar Pradesh सरकार द्वारा किस स्थान पर हर घर सोलर अभियान शुरुआत की गई है? तो दोस्तों राइट आंसर है लखनऊ और वाराणसी में। निम्न में से Uttar Pradesh के किस शहर में पहला पशु शवदाह गृह स्थापित किया जा रहा है? तो दोस्तों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी लखनऊ में। क्या है ये शवदाह गृह? जहाँ पे पशुओं को जलाया जाएगा, मतलब मरने के बाद। निम्न में से कौन सा जिला Uttar Pradesh को पूर्ण रूप से स्मार्ट क्लासेज पहुंचाने वाला पहला जिला बन गया है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बरेली, हमने बात किया था। चलिए आज का सेशन दोस्तों यहीं पे कंप्लीट होता है। और देखिए अभी तक हमने बहुत सारे प्रश्न डिस्कस कर लिए हैं, इसके 8 पार्ट डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, आप सभी पार्ट को जाके एक एक बारी देखिएगा, सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। और दोस्तों आज का सेशन यहीं पे संपन्न करते हैं। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत। आप बताइएगा फीडबैक में आपको ये सेशन कैसा लगा।